तो हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। आज की इस वीडियो में जो Unboxing करने वाले ये जो आप फोन देख रहे हो ये है मोटो का जी चौंसठ फाइव जी वाला फोन और आज हम इसकी करने वाले हैं Unboxing, क्योंकि जो इसका प्राइस है ना वो आपको पंद्रह हज़ार रुपये में देखने को मिल रहा है। लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये के अंदर इस वाले फ़ोन के अंदर आपको बारह जीबी रैम, दो सौ छप्पन जीबी आपको स्टोरेज देखने को मिल रही है। साथ ही इसके अंदर आपको एक बड़ी बैटरी है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छी होने वाली है। प्रोसेसर भी आपको इसके अंदर एक ऐसा प्रोसेसर है जो आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी का सेवन जीरो टू फाइव का आपको मिलने वाला है, जो कि पहला प्रोसेसर आया इस वाले फ़ोन के अंदर ऐसा। तो वो भी हम देखने वाले हैं किस तरह जो परफॉर्मेंस निकालने वाला है। अगर पंद्रह हज़ार रुपये आप खर्च कर रहे हो तो कैमरा क्वालिटी वगैरह कैसी होने वाली है, तो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। बस वीडियो को पूरा देखना शुरू से लास्ट तक, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसी वीडियो देखने के लिए। और गाइस आप देख सकते हो मोटो का जी चौंसठ फाइव जी वाला फोन का जो बॉक्स आपको कुछ इस तरीके का मिल जाएगा। तो ये जो फोन है, चलिए मैं आपको Unboxing करके दिखाई देता हूँ इसकी। तो जब सबसे पहले आप इसको देखो जो है अनबॉक्स करोगे ना, पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज में भाई मुझे तो काफ़ी बेस्ट फोन लगा। तो आपको मिलेगा सबसे पहले फ़ोन, जो कि मैंने पहले से इसको ओपन कर लिया था, जब मैंने लिया था तब मैंने चेक करके लिया था सारी चीज़ें। तो इसके बाद आपको एक मिनी बॉक्स मिलता है यहाँ पर। जब इसको ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको कुछ यूजर्स मैनुअल वगैरह मिल जाएगी, जो कि आप जिसको चाहें रीड करके आप इसको रीड भी कर सकते हो। इसके बाद आपको सिम टूल्स वगैरह मिल जाएगी, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की है, ठीक है, सिम टूल्स वगैरह। बाकी बात करें तो इसके अंदर भाई जो इसका पैकिंग वगैरह ना वो काफ़ी डिफरेंस आपको देखने को मिलने वाला है, तो आप इससे बिल्कुल जो है कंफ्यूज हो जाओगे। तो यहाँ पर देख सकते हो एक चार्जर मिलने वाला है आपको। चार्जर आपको तैंतीस वाट का आपको चार्जर मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में चार्जर मिलने वाला है ब्लैक कलर का। तो ये तैंतीस वाट का एक फास्ट चार्जर होने वाला है, साइड में रख लेते हैं। इसके बाद आपको एक केबल मिलने वाला है, जो कि आपको type C to U S B cable मिलने वाला है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ इसको निकाल के, ठीक है। तो ये देख सकते हो आप, ये आपको दिखाई दे जाएगा। U S B to type C cable आपको मिलेगा, जो कि ब्लैक कलर का ये अच्छी क्वालिटी का है। बाकी बॉक्स अंदर कुछ नहीं है, साइड में रखते हैं। कर लेते हैं हम अपने फोन की जो फोन है, आप देख सकते हो लुक डिजाइन आपको कुछ इस तरीके मिलने वाला है। और ये जो फोन है भाई पंद्रह हज़ार रुपये में आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन पंद्रह हज़ार रुपये में जो इसका वेरिएंट है ना वो काफ़ी कमाल का है। बारह जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज के साथ ये आपको फ़ोन मिल जाएगा, मोटो का जी चौंसठ फाइव जी वाला फ़ोन, जिसका जो वेरिएंट है मुझे भाई काफ़ी कमाल का और काफ़ी तगड़ा लगा, क्योंकि पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज में बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी आपको मिल रहा है। फाइव जी फ़ोन है एक, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बैक कैमरा आप देखोगे तो डबल कैमरे का सेटअप आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का ओ I S camera आपको मिल जाएगा, प्लस जो आपको सेकंड कैमरा ये आपको आठ मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। और ये आप बैक साइड में देखोगे तो आपको जो है प्लास्टिक में आपको इसे ग्लास मिल जाएगा, जो कि आपको मोटो की ब्रांडिंग वगैरह भी आपको साइड में से देखने को मिल जाएगी। वहीं पर बात करें इसमें आपको पावर ऑफ की मिल जाता है, साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट आप साइड में देख सकते हो। बाकी नीचे की बात करें तो आपको स्पीकर मिल जाएगा, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, और आपको मिलने वाला है एक यहाँ पर स्पीक माइक, और यहाँ पर आपको थ्री पॉइंट ऑडियो जैक। वहीं पर साइड की बात करें तो साइड में आपको सिम ट्रे मिल जाती है, इसको मैं आपको निकाल करके दिखा देता हूँ। तो जैसे आप सिम ट्रे निकालोगे यहाँ पर तो आप इसमें डबल सिम कार्ड एक एसडी कार्ड डाल सकते हो, ठीक है। या तो आप डबल सिम कार्ड डालोगे या एक सिम कार्ड या एक एसडी कार्ड यहाँ पर आप डाल सकते हो अगर आपको डालनी है। बाकी इसमें दो सौ छप्पन जी बी स्टोरेज है, तो मुझे तो नहीं लगता कि भाई आपको इसमें स्टोरेज आपको डालने की जरूरत पड़ने वाली है। बाकी ऊपर की साइड में आपको एक यहाँ पर देख सकते हो एक छोटा सा सेंसर वगैरह मिल जाता है। फ्रंट की अगर बात की जाए तो फ्रंट में जो आप ये डिस्प्ले देख रहे हो ये मिलती है आपको 6.5 इंच की full H D plus L C D display मिल जाती है, जो कि मुझे काफ़ी बढ़िया लगी देखने में, क्योंकि आपको फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिल रही है पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज के फ़ोन में। और साथ ही इसमें जो आप ये कैमरा देख रहे हो फ्रंट में, ये आपको मिलता है सोलह मेगापिक्सल का पंचोल कैमरा, जिसकी वजह से फ़ोन का लुक और डिज़ाइन काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। फ़ोन तो काफ़ी सही है। और फ़ोन के अंदर एक खास बात हो रहा है डिस्प्ले के अंदर, जो कि है इसका 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। जब आप फ़ोन चलाओगे तो भाई आपका फ़ोन काफ़ी मक्खन से चलेगा, तो रिफ्रेश रेट भी आपको फ़ोन के अंदर काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। वहीं पर बात करें फ़ोन की बैटरी की, तो इसमें आपको छः हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलने वाली है। तो फ़ोन की बैटरी को लेकर के आपकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहने वाली है। चार्जर भी तैंतीस वाट का मिल रहा है और बैटरी छः हज़ार एम एच की मिल रही है, तो आपका बैटरी का जो बैकअप है ना, तो बैटरी के बारे में तो आपको कुछ भी सोचना नहीं है। चाहे आप गेमिंग खेलते खेलते हो या नहीं खेलते हो या आप ज़्यादा फ़ोन यूज़ करते हो, तो बैटरी काफ़ी कमाल की रहने वाली है। वहीं पर बात करें इस वाले फ़ोन में जो प्रोसेसर है, जो हैवी प्रोसेसर है, उसकी बात कर लेते हैं, क्योंकि 5G फ़ोन है तो 5G प्रोसेसर होगा। तो मीडियाटेक का डायमेंसिटी का आपको 7025 का प्रोसेसर मिलने वाला है, जो कि मुझे लगता है कि आई थिंक ये पहला फ़ोन है जिसके अंदर आपको जो है मीडियाटेक का डायमेंसिटी का 7025 का प्रोसेसर आपको मिल रहा है। वहीं पर बात करें इस वाले फ़ोन की कैमरा क्वालिटी की, जो बैक में 50 मेगापिक्सल का आपको ओएस कैमरा मिल रहा है, फ्रंट में 16 का मिल रहा है, तो किस तरह की जो परफॉर्मेंस है इस वाले कैमरे से आप निकाल सकते हो इस वाले फ़ोन के। तो वहीं पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो मैंने सबसे पहले क्या है कि इसके कैमरे को ओपन किया, तो कैमरे को ओपन करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हो कैमरा डिटेल्स वगैरह आपको किस तरह की मिलने वाली है। तो अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि कैमरे के अंदर क्या क्या फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। पहला ऑप्शन मिलता है आपको प्रो का। प्रो के अंदर जिसके अंदर आपको ऑटो फोकस, अपर्चर वगैरह जो भी आपको एडजस्ट करना है अपने हिसाब से कर सकते हो। इसमें अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन मिल जाते हैं और आपको वन एक्स ऑप्शन मिलता है। वन एक्स से ऊपर यहाँ पर आप फोर एक्स, सिक्स एक्स तक, एट एक्स तक आप जाकर के आप इसमें फोटो वगैरह भी शूट कर सकते हो। बाकी वीडियो का ऑप्शन मिलता है। वीडियो अगर आपको रिकॉर्ड करनी है तो आप अल्ट्रा वाइड में भी कर सकते हो, वन एक्स में भी कर सकते हो और आप इसको टू एक्स में भी स्विच जो है कर सकते हो। और इसके अगर फ्रेम रेट की बात करें तो आपको टेन एटी पी में सिक्सटी एफ एस का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हो। टेन एटी पी में थर्टी एफ एस दोनों का ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो मैं बोलूँगा कि अगर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करनी है तो ten eighty P sixty F S का ऑप्शन जो आप इसका यूज़ करना। बाकी अगर वीडियो की बात करें फोटो की, तो ultra wide one X two X खींच सकते हो फोटो और इसको आप एट एक्स तक लेके जा सकते हो। पोर्ट्रेट मोड की अगर बात करी जाए तो पोर्ट्रेट मोड में जब आप फोटो शूट करोगे तो काफ़ी अच्छी फोटो आती है। इसमें आपको सिंगल ही मिलते हैं, वन एक्स में ही फोटो शूट कर सकते हो। इसमें टू एक्स वगैरह का कोई भी सीन आपको नहीं देखने को मिलेगा। नाइट विजन का ऑप्शन मिलता है। नाइट में अगर आप फोटो करोगे तो अच्छी फोटो आ जाती है थोड़ी बहुत। पहले तो कोई नाइट मोड भाई यूज़ नहीं करते, अगर आपको करना भी है तो आप थोड़ी बहुत अच्छी फोटो खींच सकते हो। बाकी मोर वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पर आपको दो चार ऑप्शन एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, डबल कैप्चर का, स्लो मोशन का, टाइम लैप्स का, ये वाले ऑप्शन देख सकते हो।
तो ये यहाँ से आप जाकर के खींच सकते हो। तो मैंने इस वाले फ़ोन में कुछ फोटो वगैरह शूट करें जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप जो इस वाले फ़ोन से परफॉर्मेंस जो है निकाल सकते हो, किस तरीके की जो फोटोज़ वगैरह इससे आप शूट कर सकते हो। ये फ्रंट कैमरे से मैंने इसके फोटो शूट करे थे जो कि यहाँ पर आप देख रहे हो। ये फ्रंट कैमरा था इसका बिना किसी पोर्ट्रेट मोड के। इसके बाद मैंने फ्रंट कैमरे में पोर्ट्रेट मोड यूज़ करा। तो इसमें क्या होता है कि जब पोर्ट्रेट मोड यूज़ करते हो ना आप, तो उसमें थोड़े से पीछे ब्लर आ जाते हैं अच्छे, जिसकी वजह से फोटो थोड़ी सी अट्रैक्टिव लगती है। वहीं पर मैंने सेम चीज़ बैक कैमरे से फोटो शूट करी विदाउट पोर्ट्रेट मोड के। फिर मैंने ये देख सकते हो, ये भी यानी कि ये जो फोटो था ये था हमारा वन एक्स पे और ये था हमारा टू एक्स थ्री एक्स पे। इसके बाद यहाँ पर देखोगे तो ये मैंने बैक कैमरे पोर्ट्रेट मोड में यूज़ करा था। पोर्ट्रेट मोड में जब आप कैमरा यूज़ करते हो तो मुझे लगता है कि पोर्ट्रेट मोड और विदाउट पोर्ट्रेट मोड में भाई काफ़ी डिफरेंस रहने वाला है। ये मैंने ऐसा एक फ़ोन देखा जिसके अंदर पोर्ट्रेट मोड से ज़्यादा अच्छी जो फोटो है विदाउट पोर्ट्रेट मोड के आती हैं, जो कि यहाँ पर आप देख रहे हो। ये है बिना किसी पोर्ट्रेट मोड के और ये है पोर्ट्रेट मोड में वन एक्स पे। तो डिफरेंस आप देख सकते हो, ठीक है। तो मुझे लगता है कि और ये मैंने एक फ़ोटो शूट करा था, इसी का वर्जन था ये भी, यहाँ पर आप देखोगे तो इसमें थोड़ी सी पोर्ट्रेट मोड में एक एक डिफरेंस आपका रहने वाला है कि पोर्ट्रेट मोड में अगर आप कुछ एंगलों पे अच्छी फोटो ले सकते हो, बट हर एंगल पे आपको अच्छी फोटो देखने को नहीं मिलेगी। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप फोटो किस तरीके से शूट करते हो। इसके बाद आप कलर्स वगैरह की फोटो शूट करोगे तो कलर्स वगैरह की कुछ इस तरीके से फोटोज़ वगैरह वो आप निकाल सकते हो। बाकी ये वाली फोटो कुछ ऐसी अगर फोटो आपको शूट करनी है तो ये फोटो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएंगी। कुछ इस तरीके से आप जूम वगैरह करोगे तो काफ़ी क्लियर और डिटेल्स के साथ ये फोटो आपको देखने को मिल जाती हैं। तो कैमरा क्वालिटी के लिए मैं बोलूँगा कि पंद्रह हज़ार रुपये की जैसी इस वाले फ़ोन की रेंज है, जिसमें आपको जो है वेरिएंट आपको बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी मिल रहा है इसका, और कैमरा क्वालिटी उस हिसाब से काफ़ी बेस्ट रहने वाली है। तो गेमिंग टेस्ट की वीडियो भी आपको इसकी मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगी पबजी की, जो कि मैं करने वाला हूँ। तो वाली वीडियो को देखने के लिए बस आपको करना कुछ नहीं है, आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जैसे कि वाली वीडियो मैं अपलोड करूँगा तो आपके पास सबसे पहले जाएगी। अगर आप इस वाले फ़ोन को खरीदने की सोच रहे हैं तो फ़ोन का लुक डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, डिस्प्ले के अंदर फीचर्स बढ़िया हैं और प्रोसेसर भी काफ़ी ठीक ठाक है और वेरिएंट तो भाई काफ़ी ज़बरदस्त आपको मिलने वाला है। मैं बोलूँगा कि पंद्रह हज़ार रुपये की रेंज में आपको बारह जी बी दो सौ छप्पन जी बी चाहिए और फाइव जी फ़ोन चाहिए तो ये काफ़ी बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहने वाला है। बाकी आपका क्या कहना है इस वाली फ़ोन के बारे में तो आप कमेंट करके जरूर बता देना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए तो भाई सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।